स्वागत है साथियों आप सभी का ट्रेड दी ट्रेंड चैनल में। इस वीडियो में हम बात करेंगे intraday stocks 19 जून के लिए और दो चार न्यूज़ मैं आपके लिए लेके आया हूँ, चार चार्ट्स आपको सिखाने के लिए लेके आया हूँ और दो चार इम्पॉर्टेंट चीज़ों पे बात करेंगे। आज की जो मार्केट थी दोस्तों एकदम ट्रेंडी मार्केट थी, वन साइड अपसाइड ट्रेंड था। अगर आप कहीं भी मार्केट में एंट्री करते किसी भी पोजीशन पे तो आज तो आपको प्रॉफिट होना ही था। दोस्तों मैं समझाता हूं कि ये वो दिन है जब आपको ज़्यादा से ज़्यादा ट्रेड करना है, जब आपको ज़्यादा से ज़्यादा ट्रेड करना है और ज़्यादा से ज़्यादा प्रॉफिट बनाना है। अपनी पूरी कैपिटल के साथ ऐसे दिन आपको ट्रेड करना है। अगर आज आपने पूरी कैपिटल के साथ ट्रेड किया होता और 2-3% भी कैच कर लिया होता तो बहुत अच्छा आज आपको प्रॉफिट होने वाला था, बहुत अच्छा आज आपको दोस्तों प्रॉफिट होने वाला था। तो अपने माइंड को एकदम ऐसा बना लीजिए मार्केट में कि अगर आपको ट्रेंड समझ में नहीं आ रहा है तो कम से कम कैपिटल के साथ ट्रेड करें, कम से कम नंबर ऑफ ट्रेड्स लें। और अगर आपको सीधा दिख रहा है कि मार्केट आज पॉजिटिव है तो ज़्यादा से ज़्यादा कैपिटल के साथ ट्रेड करें, अपनी पूरी कैपिटल के साथ उस दिन जोर लगा दें और ज़्यादा से ज़्यादा प्रॉफिट बनाएं। चलिए शुरू करते हैं वीडियो को एक इम्पॉर्टेंट न्यूज़ के साथ कि फिच ने इंडिया की रेटिंग्स को नेगेटिव किया है, आउटलुक को नेगेटिव में डाल दिया है। यानी कि यहाँ पे उन्हें लगता है कि इकोनॉमिक एक्टिविटी जो है वीक होने वाली है और जो आउटकम है ओवरऑल वो नेगेटिव रहने वाली है। यानी कि it expects economic activity to slump by 5%, यानी कि 5% तक आपकी जो टोटल एक्टिविटी है इकोनॉमिक इंडिया की वो कम हो सकती है इस साल में। 9.5% उन्होंने एक्सपेक्ट किया कि फाइनेंशियल ईयर 22 में होगा। लेकिन ये जो है थर्ड रेटिंग एजेंसी है जिसने इंडिया की इकोनॉमिक आउटलुक को नेगेटिव किया है। और अगर आप किसी ट्रेडर के साथ बात करें तो कोई एक्सेप्ट करने को तैयार नहीं है कि यहाँ से मार्केट डाउन जानी चाहिए। सबको लगता है कि यहाँ से 10,000 से 12,000 मार्केट जानी चाहिए, लेकिन कोई भी एक्सेप्ट करने को तैयार नहीं है कि मार्केट यहाँ से डाउन जा सकती है। लेकिन जो इंटरनेशनल रेटिंग एजेंसीज हैं सब ने नेगेटिव कर दिया है आउटलुक को इंडिया के लिए। एक सेकंड जो न्यूज़ है वो देखिए लॉकडाउन में क्या हुआ है कि लॉकडाउन में जो छोटे शहर हैं, टीयर 2 सिटीज़ जो हैं, सब लोग जो है ट्रेडिंग करना सबने शुरू कर दिया है। तो लॉकडाउन का सबसे बड़ा धंधा बन गया है कि आप इंट्राडे करें, छोटे मोटे शॉर्ट टर्म पोजीशंस लें। और इक्विटीज़ में देखिए टीयर 2 और 3 सिटीज़ से पैसा बढ़ गया है आना। तो लोग घर बैठे हैं, काम नहीं है, सबने सोच लिया है कि भैया अब इससे ही कमाना है, मतलब शेयर मार्केट से ही सारा पैसा कमाना है, अपना घर जो है शेयर मार्केट से ही चलाना है। ये लोग एक महीने में सीख भी जाएंगे कि यहाँ पे ज़्यादा चांसेस पैसा खोने के हैं, कमाने वाले तो 10% ही हैं, और फिर अपने काम धंधे पे लोग वापसी चले जाएंगे।
चलिए शुरू करते हैं कुछ चार्ट्स के साथ और सबसे पहले डिस्कस कर लेते हैं अपना Telegram Channel. आज Telegram Channel पे अपने दो ट्रेड जो हैं बहुत अच्छे हिट हुए हैं। एक तो महिंद्रा एंड महिंद्रा, महिंद्रा एंड महिंद्रा में आपको ये बना के दिया था असेंडिंग ट्रायंगल की, इससे ऊपर बाय कीजिए, 500 से ऊपर बाय कीजिए, 500.5 पे बाय किया और 508 तक चार्ट गया था। 8 रुपये जो है एक शेयर में प्रॉफिट यहाँ पे हो गया था। अगर आप Telegram Channel पे नहीं है तो डिस्क्रिप्शन में लिंक दिया है, प्लीज़ ज्वाइन कीजिए। सारा कुछ आपको सीखने को मिलेगा विद चार्ट्स Telegram Channel में यहाँ पे। और मैंने सुबह ही बता दिया था कि बजाज फाइनेंस 2430 रुपये जो है एक अच्छा यहाँ पे बजाज फाइनेंस के लिए रेजिस्टेंस रहेगा। देखिए for Bajaj finance 2430 is real resistance. सुबह 9 बजे ये डाला था मैंने, और आपने अगर एंट्री ली होती 2430 के ऊपर तो देखिए ये चार्ट है 2430 का, इससे ऊपर अगर आपने एंट्री ली होती तो लगभग 100 रुपये पर शेयर तक बुक कर सकते हैं अगर हाई प्राइस देखे तो। तो हर लेवल की इंपॉर्टेंस है दोस्तों, हर लेवल की इंपॉर्टेंस है, आप सीख सकते हैं। Telegram Channel को ज्वाइन कीजिए, बहुत कुछ आपको सीखने को मिलेगा। डिस्क्रिप्शन में लिंक दिया हुआ है। ट्विटर पे फॉलो कर सकते हैं ट्रेड the trend 99। चलिए आज के कुछ चार्ट्स को डिस्कस कर लेते हैं। ये एक्सिस बैंक का आज का चार्ट है, 5 मिनट का। यहाँ से देखो चार्ट शुरू होता है इधर से। एक चीज़ आपको यहाँ पे देखनी है कि जो लोअर है, इसका जो लोअर प्राइस है वो बढ़ता जा रहा है, यानी कि हाइयर लो प्रिंट होता जा रहा है, हाइयर लो प्रिंट होता जा रहा है। इसका मतलब है कि बुल साथ जो है पूरा जोर लगाए हुए हैं। और फिर एकदम से ये मूविंग एवरेज के ऊपर अगर सेटल हो जाता है तो फिर आपको कोई डाउट नहीं है, स्टॉप लॉस मूविंग एवरेज के नीचे रख के आप कहीं भी इसमें एंटर कर सकते हैं। ये देखिए यहाँ पे जो इसका रेजिस्टेंस था वो यहाँ पे कैसे सपोर्ट बन गया। तो वही मैं कहता हूँ कि रेजिस्टेंस के ऊपर एंट्री लेंगे तो वो सपोर्ट बन जाएगा, आपका स्टॉप लॉस हिट नहीं होगा, आपको एक अच्छी एंट्री मिल जाएगी। देखिए कहाँ से चार्ट शुरू हुआ और कहाँ पे जाके कितने पॉइंट्स थे आज इसमें, लगभग देखिए 385 से और 407, यानी कि 22 पॉइंट्स थे इसमें। अगर आप 10 पॉइंट भी कहीं पे कैच कर लेते तो बहुत अच्छा प्रॉफिट आज आपको यहाँ पे हो सकता था। देखना क्या है कि हायर लो बनाता जा रहा है चार्ट, हायर लो बनाता जा रहा है, मूविंग एवरेज को रिस्पेक्ट कर रहा है, रेजिस्टेंस के ऊपर वहाँ पे एंट्री करेंगे। सेकेंड चार्ट जो है यहाँ पे वो बजाज फाइनेंस का है, बजाज फिनसर्व का है सॉरी। देखिए इसमें भी सेम ही कंडीशन है। इसमें तो आज ये बेस्ट चार्ट था आज का ट्रेड करने के लिए, क्योंकि इसमें प्रॉफिट पोटेंशियल आज बहुत ज़्यादा था। देखिए कैसे रेजिस्टेंस के ऊपर अगर आप एंट्री करते हैं तो कैसे स्टेबल जो है सपोर्ट बन जाता है, वो रेजिस्टेंस कैसे सपोर्ट बन जाता है, मूविंग एवरेज कैसे सपोर्ट करती है ट्रेंड को। इसमें आज 300 पॉइंट तक कैप्चर किए हैं लोगों ने। जो मैसेजेस मुझे मिले हैं 200 से 300 पॉइंट ईजिली लोगों ने कैप्चर किए हैं इसमें। और ये बहुत, इसका अमाउंट ज़्यादा है, प्राइस ज़्यादा है, तो इसमें अगर कोई 100 शेयर के साथ भी ट्रेड करता है तो काफ़ी अच्छा प्रॉफिट यहाँ पे ईजिली उसको मिल जाता है।
कल के लिए दोस्तों चार लेके आया हूँ ट्रेड आपके लिए, स्टॉक्स लेके आया हूँ कल के लिए। उससे पहले बता दूँ कि जो वीकेंड पे ट्रेनिंग है सैटरडे और संडे को, आज लास्ट डे है। जिसको भी रजिस्टर करना है ट्रेनिंग के लिए प्लीज़ आज मेल कर दीजिए suncrypt99@gmail.com या टेलीग्राम पे कांटेक्ट कर सकते हैं trade the trend 99। Weekend पे जो ट्रेनिंग है उसका आज लास्ट डे है, आज आप रजिस्टर कर लीजिए, कल से रजिस्टर नहीं हो पाएगा। और दोस्तों काफ़ी लोगों ने चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है, प्लीज़ सब्सक्राइब कीजिए चैनल को, काफ़ी मेहनत लगती है। एक पैटर्न आपके लिए कैंडल का लेके आया हूँ यहाँ पे, इसे कहते हैं हैंगमैन। जब बुल ट्रेंड चल रहा होता है, एकदम देखिए बुल ट्रेंड चल रहा होता है, तो एक कैंडल ऐसी आती है जिसका जो लोअर प्राइस है वो पिछली कैंडल के नीचे तक आ जाता है। इसकी ओपनिंग तो ऊपर होती है, इसकी ओपनिंग होती है पिछली कैंडल से ऊपर, लेकिन इसका जो लोएस्ट प्राइस है वो पिछली कैंडल से नीचे आ जाता है। इसकी शेडो जो है बॉडी से डबल होती है, यानी कि शेडो बॉडी से डबल होती है। एकदम तो ऐसा लगता है कि सेलर्स ने प्राइस को ऊपर पुश कर दिया है, ऐसा लगता है कि सेलर्स ने प्राइस को ऊपर पुश कर दिया है, लेकिन ये हैंगमैन कैंडल जो है यहाँ से बियर ट्रेंड शुरू हो जाता है। यहाँ से दोस्तों बियर ट्रेंड शुरू हो जाता है और ये ट्रेंड रिवर्सल है हैंगमैन ट्रायंगल, हैंगमैन कैंडल जो है, क्योंकि ये जो है बुलिश प्राइस को कंटिन्यू नहीं कर पाती है, हायर लो प्रिंट नहीं कर पाती, हायर हाई प्रिंट नहीं कर पाती है। कल के लिए चार स्टॉक्स मैं लेके आया हूँ, चलिए देख लेते हैं। सबसे पहला जो स्टॉक है वो है दोस्तों हिंदुस्तान यूनिलीवर का, HUL का ये स्टॉक है। ये मुझे काफ़ी यहाँ पे देखिए बियरिश लग साइन दे रहा है। यहाँ पे देखिए ये कैंडल्स देखिए कैसे एकदम इनका जो हाई प्राइस है वो लो होता जा रहा है, यानी कि लोअर हाई प्रिंट होता जा रहा है, लोअर हाई प्रिंट होता जा रहा है। ऐसा लगता जा रहा है कि एकदम से एक बियरिश बड़ी कैंडल यहाँ पे आने वाली है और जो यहाँ पे रहेगा कि 2080 से नीचे, 2080 से नीचे 2015 पॉसिबल है, यानी कि 2080 ये जो सपोर्ट है इससे नीचे सीधा जो सपोर्ट है 2015 पे है, 2080 से नीचे 2015 काफ़ी क्विकली पॉसिबल है दोस्तों इसमें हिंदुस्तान यूनिलीवर में। ये चार्ट आपको कल बताया था कॉन्कोर का कि अच्छे सपोर्ट पे लगा हुआ है। देखिए आज इसने 4% से ज़्यादा गेन किया है। कल ये बताया था कि ये गेन कर सकता है, अच्छे अप ट्रेंड पे सपोर्ट मिला है इसको, तो इसने 4% से ज़्यादा गेन किया है और एक इम्पॉर्टेंट रेजिस्टेंस को भी इसने क्रॉस किया है। तो अगर ये 395 को सपोर्ट बना लेता है, इस रेजिस्टेंस को अगर ये सपोर्ट बना लेता है 395 को, तो और इसके चांसेस हैं कि कल फिर ये गेन कर सकता है अगर 395 को ये यहाँ पे सस्टेन करता है तो। ये चार्ट है दोस्तों एशियन पेंट्स का। ये देखिए बहुत अच्छी फाइंडिंग है ये, मतलब ऐसा मिलना बहुत मुश्किल है, ऐसे ट्रेंड मिलना, एकदम क्लियर ट्रेंड है ये। इसमें आप देख सकते हैं कि ये जो डाउन ट्रेंड लाइन है, ये जो डाउन ट्रेंड लाइन है, अगर इसको ये ब्रेक करता है 1615 से ऊपर जाता है तो बहुत अच्छी आपको अपसाइड देखने को मिलेगी, बहुत अच्छी अपसाइड देखने को मिलेगी, यानी कि 1650 तक, 1615 से 1650 तक काफ़ी ईजी यहाँ पे देखने को मिल सकता है। लेकिन जैसा कि एक डिसेंडिंग ट्रायंगल भी है, अगर ये डाउन साइड पे ब्रेक करता है तो काफ़ी आपको एकदम डाउन साइड देखने को मिलेगी, यानी कि 1540 तक, 1585 से 1540, 1585 से 1540 तक इजीली यहाँ पे एक बड़ी कैंडल या डाउन साइड देखने को मिल सकती है। 1 आवर का चार्ट है, लेकिन ये जो डाउन ट्रेंड है अगर इसको अप साइड ब्रेक करता है, ये इस डाउन ट्रेंड को अगर ये अप साइड ब्रेक करता है, इधर से ब्रेक करता है, तो अच्छी मूवमेंट ऊपर की तरफ देखने को मिलेगी आपको। ये लाइन इंपॉर्टेंट है, इसको बना के रखना है, इससे देखना है कि अपसाइड मूवमेंट है एशियन पेंट में या डाउन साइड। अगर अपसाइड है यहाँ से निकल जाता है, अगर इस डाउन ट्रेंड लाइन को तोड़ देता है तो बहुत अच्छी मूवमेंट आने वाले 4-5 सेशंस तक रह सकती है। 4-5 सेशंस तक ये मूवमेंट रह सकती है। ये चार्ट है दोस्तों आरबीएल बैंक का। आरबीएल बैंक में देखिए कैसे एक ये पिनेंट बना हुआ है यहाँ पे। तो ये जो ब्रेक होता है, जिस तरफ भी ये ब्रेक होता है आपको उसी तरफ इसका फ़ायदा उठाना है। 1 आवर का चार्ट है, 6 कैंडल कल भी इसमें आनी है। तो आप देखिए जैसा कि लग रहा है कि ये अपसाइड ब्रेक होने के ज़्यादा चांसेस है, मूविंग एवरेज के अबव ट्रेड कर रहा है और ये पीनेंट के अपसाइड ब्रेक होने के ज़्यादा चांसेस हैं। यानी कि 166 से ऊपर अगर ये चला जाता है चार्ट, 166 से ऊपर चला जाता है तो 170 एटलीस्ट इसके चांसेस हैं कि ये टच करे। 166 से 170 टच करने के हाई चांसेस हैं। 166 सस्टेन करता है, ऊपर चला जाता है तो 170 यहाँ पे टच करने के इसके हाई चांसेस रहेंगे। ये आरबीएल बैंक का चार्ट है। एशियन पेंट्स आपको बताया है, कोंकोर आपको कल भी बताया था और अच्छा इसने आज परफॉर्म किया है। हिंदुस्तान यूनिलीवर में आपको थोड़ा बियरिश ट्रेंड देखने को मिल सकता है इस सपोर्ट के नीचे। बजाज फाइनेंस में कैसे ट्रेड करना था, रेजिस्टेंस के ऊपर कैसे ट्रेड करते हैं, मूविंग एवरेज का सपोर्ट कैसे लेते हैं, ये चीज़ मैंने आपको बताई। दोस्तों ट्विटर पे लाइव चार्ट्स भी डाले गए हैं, आज महिंद्रा का भी डाला था। फॉलो कर सकते हैं trade the trend 99। Telegram channel जरूर ज्वाइन करें, बहुत कुछ आपको सीखने को मिलेगा। Telegram channel trade the trend _99, description में Telegram Channel का लिंक दिया हुआ है। दोस्तों जो लोग ट्रेनिंग ज्वाइन करना चाहते हैं वो मेल कर सकते हैं या टेलीग्राम पे मैसेज कर सकते हैं। आज लास्ट डे है, सैटरडे संडे को ट्रेनिंग रहेगी। टाइमिंग सबसे पूछ के डिसाइड की जाएगी कि क्या टाइमिंग्स रहती हैं। चैनल को प्लीज़ सब्सक्राइब कर लीजिए। Thank you.